हेलो फ्रेंड्स, मैं doctor Praveen Bhatia, director Bhatia Dentopulse, Janakpuri, New Delhi. Patients और मेरे कमेंट बॉक्स में जो भी प्रश्न आते हैं, एक प्रश्न बहुत बार आया कि कौन सा माउथ वॉश हम यूज़ करें, करने का सही समय क्या है और कितनी बार माउथ वॉश को करना चाहिए और कब तक करते रहना चाहिए। तो फ्रेंड्स, आज हम इसी बारे में बात करेंगे। इससे पहले अभी तक जिन्होंने मेरा चैनल Bhatia Dentopulse को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ सब्सक्राइब। हम नए-नए आपके लिए विषय ढूंढते हैं, आपके जो कमेंट बॉक्स में प्रश्न आते हैं कोशिश करते हैं कि एक व्यक्ति ने अगर प्रश्न पूछा है तो मास में हम उसका लाभ लोगों को दे सकें। और वाकई अगर अच्छा लगे तो लाइक करें और हाँ, बेल आइकॉन दबाना बिल्कुल ना भूलें। तो फ्रेंड्स, हम बात कर रहे थे कौन सा माउथ वॉश करना चाहिए। सबसे पहले हम इसी टॉपिक पे बात करते हैं और इसके लिए ज़रूरी है कि आपका माउथ वॉश यूज़ करने का पर्पस क्या है। इसके मल्टीपल फंक्शंस हैं, जैसे आप रूटीन में करना चाहते हैं या कोई स्पेसिफिकली किसी डेंटिस्ट ने आपको बताया है किसी स्पेसिफिक पर्सन पर्पस के लिए, तो वो करना चाहते हैं। नॉर्मली तो generally for good oral health के लिए यूज़ किए जाते हैं। और एक प्रश्न आता है, माउथ वॉश होते हैं जो बैड ब्रेथ के लिए, यानी आपके मुंह में बदबू आती है तो उसके लिए किया जाता है। एक जिंजिवाइटिस बोलते हैं, यानी मसूड़ों में सूजन आ जाती है, तो उसके लिए जिंजिवाइटिस को कम करने के लिए हम माउथ वॉश यूज़ करते हैं। कई लोग वाइटनिंग के लिए भी माउथ वॉश यूज़ करते हैं और कोई टूथ डिके ना हो जाए, बार बार उनके टूथ जैसे बोन्स पोरस होती हैं तो एक प्रोटेक्टिव लेयर मिल जाती है, तो इसलिए वो करते हैं। तो फ्रेंड्स, इसका माउथ वॉश का बेसिक पर्पस जो है एलिमिनेट जर्म्स एंड बैक्टीरियाज। आपके बैक्टीरियाज माउथ में होते ही हैं, तो उसको किल करने के लिए और आपके माउथ को क्लियर करने के लिए ये किए जाते हैं। बैड ब्रेथ की बात करें तो एक xylitol यानी ड्राई माउथ रहता है और उसको कम करने के लिए सलाइवा ज़्यादा बनाना हो और इंक्रीज़ करना हो सलाइवा को, तो उसके लिए यूज़ होता है। जिंजिवाइटिस में जैसे अब ब्लीडिंग गम्स हैं और उसमें chlorohexidine ग्लूकोनेट ये इस्तेमाल किया जाता है। वाइटनिंग के लिए हाइड्रोजन पेरोक्साइड इस्तेमाल किया जाता है जो आपके दांत को थोड़ा वाइट रखता है। टूथ डिके के लिए एक फ्लोराइड वाले पेस्ट या माउथ वॉश कहें वो यूज़ किए जाते हैं। और जो आपके listerine है, बड़ा कॉमन लोग यूज़ करते हैं, वो बेसिकली रूटीन के आपके माउथ वॉश होते हैं। जैसे इसका टेस्ट होता है, मिंट का टेस्ट होता है, जर्म्स के साथ फाइट करते हैं और इसमें एक ऐड किया जाता है, थाइमोल किया जाता है, मेंथॉल किया जाता है, कैम्फर किया जाता है। इसमें एसेंशियल ऑयल्स डाले जाते हैं जो आपके माउथ को टेस्ट भी अच्छा रखते हैं और बैड ब्रेथ को भी नहीं होने देते। हम अब बात करें समय की। समय में सीक्वेंस की अगर बात करें, ब्रश, फ्लॉस, then mouthwash, यानी सबसे पहले ब्रश करें, उसके बाद फ्लॉसिंग करें। फ्लॉसिंग एक थ्रेडिंग है, वो मेरी अलग से वीडियो है, आप उसको ज़रूर देखें। और अंत में ये माउथ वॉश इस्तेमाल करें। जैसे कुछ का मानना है कि फ्लोराइड टूथपेस्ट अगर किया है तो उसके तुरंत बाद आप माउथ वॉश ना यूज़ करें, क्योंकि माउथ वॉश यूज़ करेंगे तो जो फ्लोराइड था वो वॉश आउट हो जाएगा, वॉश अवे हो जाएगा और उसका पर्पस ख़त्म हो जाएगा। क्योंकि जो फ्लोराइड वाले पेस्ट हैं पेस्ट हैं वो बेसिकली एंटी डिके है, डिके को ख़त्म करते हैं, कैविटीज़ को होने से बचाते हैं आपको। तो ऐसा माना जाता है कि ऐसा ना करें। और दूसरा नेक्स्ट आता है कि इसके तुरंत बाद रिंस करते हैं तो वो पुराना वाला ख़त्म हो गया। अब आता है कि क्वांटिटी कितनी हो। Quantity 10 ml of mouthwash and 10 ml of water, दोनों को मिक्स करें, डाइल्यूट करें और दोनों को माउथ में करीब 30 टू 40 सेकेंड्स या 1 मिनट तक भी रख सकते हैं। उसके बाद ये ध्यान रहे कि 5 मिनट आपको उसके साथ कुल्ला नहीं करना है, ऑटोमेटिकली हमारे सलाइवा में डिवॉल्व हो जाएगा और उसका असर बढ़ जाएगा। अगर आप जल्दी कुल्ला कर लेते हैं तो आप एक माउथ वॉश की स्ट्रेंथ को कम कर रहे हैं। अब ये प्रश्न आता है कि कितनी बार करें। नॉर्मली एडवाइस किया जाता है कि दो बार करें, एक बार सुबह, एक बार रात को। लेकिन अगर एक बार भी करते हैं तो रूटीन वाला जो माउथ वॉश है वो आप कर सकते हैं। लेकिन अगर किसी बीमारी के लिए या स्पेसिफिक रीज़न के लिए आपके डेंटिस्ट ने आपको रिकमेंड किया है तो उसको रिकमेंड जितना किया है केवल उतने ही समय तक इसको यूज़ करें, क्योंकि ओवर करने से आपके दांतों में स्टेनिंग आ जाएगी, स्टेन्स आएंगे, chlorohexidine ग्लूकोनेट के स्टेन्स बनते हैं और स्टेन्स आएंगे तो बार-बार आपको स्केलिंग करानी पड़ सकती है। इसलिए ये ध्यान रखें कि जो डेंटिस्ट ने सजेस्ट किया है वैसा ही एक मेडिकेटेड जो माउथ वॉश होता है उसको उतना ही करें जितना ज़रूरी है। आशा है आपको ये टॉपिक भी पसंद आया होगा और अगर अच्छा लगे अपने फ्रेंड्स में शेयर करें और मेरा चैनल जैसा मैं हर बार बोलता हूँ ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thanks for watching. आप अपने दांतों का ध्यान रखें, दांत डेफिनेटली आपका साथ भी देंगे और आपका ध्यान भी रखेंगे।